Good afternoon students, welcome to the class. Entropy क्या है, चलिए आइए इसको समझते हैं। स्टीम इंजन एक बहुत बड़ी इन्वेंशन थी हमारी ह्यूमन मैनकाइंड में, और उसके बाद से ही फिजिसिस्ट, साइंटिस्ट, इंजीनियर्स कोशिश करने लगे कि हीट इंजन की एफिशिएंसी को किस तरीके से बढ़ाया जाए। और इसी कोशिश में एक टर्म इवॉल्व होके आई जिसका नाम था entropy. अब ये entropy है क्या, इसको स्टीम इंजन की वर्किंग से समझने की कोशिश करते हैं। स्टीम इंजन में एक सोर्स होता है और एक सिंक होता है। Source is at higher temperature जो कि हीट सप्लाई करता है। मान लिया सोर्स हीट Q1 supply कर रहा है at temperature T1। Temperature T1 obviously is higher than temperature T2। जब भी हीट फ्लो करती है from higher temperature towards the lower temperature, तो बीच में ये काम करती हुई जाती है। पिस्टन के अंदर जो गैस होती है उसको ये गर्म करती है हीट, जिसकी वजह से पिस्टन ऊपर की तरफ मूव करता है, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। लेकिन ये जो सारी की सारी हीट है Q1, it is not used in moving the piston upward या डाउनवर्ड। कुछ हीट एनवायरनमेंट में लॉस हो जाती है या एनवायरनमेंट में स्प्रेड हो जाती है। ये आप देख सकते हैं कि किस तरीके से Q2 heat at temperature T2, जो कि एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है, मे बी 25 डिग्री सेल्सियस, 30 या 35 डिग्री सेल्सियस, वहां पे ये लूज स्प्रेड आउट हो जाती है, खो जाती है। और ये जो हीट है Q2, इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं एनवायरनमेंट में घुल मिल जाते हैं, रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। अब इस Q2 heat को मेरे लिए पकड़ पाना बड़ा मुश्किल है कि मैं इसको इकट्ठा करके दोबारा से इससे कुछ यूजफुल काम करवा सकूं। तो एक तरह से मैं ये कह सकता हूं Q1 में से मेरी Q2 heat या Q2 energy अब मेरे काम की नहीं रही, वो एनवायरनमेंट में खो गई, स्प्रेड हो गई, रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो गई। तो इसी चीज को, इस रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन को, इस लॉस ऑफ हीट को या स्प्रेड ऑफ हीट को, लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन को ही entropy बोला जाता है। कोई भी ऐसा प्रोसेस जो कि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, जब भी होता है वो ओवरऑल सिस्टम की entropy को इंक्रीज कर देता है, मतलब कि उसकी randomness को इंक्रीज कर देता है। किस तरीके से कुछ energy सराउंडिंग्स में खो जाती है, स्प्रेड हो जाती है और उसको पाना बड़ा मुश्किल होता है। वो इस तरीके से रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है कि आप उसको एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। It becomes very difficult to convert it into useful energy. तो entropy एक तरह की randomness है सिस्टम के अंदर, जो कि ओवरऑल जो पूरा सिस्टम है उसकी randomness को बढ़ा देता है जब भी कोई स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है। स्पॉन्टेनियस प्रोसेस को कुछ और अच्छे से समझते हैं, जैसे बैलून का फटना। जब भी बैलून फटता है, एक ऑब्वियस सी बात है, हर कोई यही बोलेगा बैलून जब फटता है उसके अंदर की जो भी energy है या जो भी मॉलिक्यूल्स हैं वो एटमॉस्फेयर में खो जाएंगे, स्प्रेड हो जाएंगे। लेकिन उन मॉलिक्यूल्स को, उस energy को या उस इंफॉर्मेशन को आप वापस बैलून के अंदर भर सकते हैं?
हम सबका आंसर होगा नहीं। It is very difficult कि जब हम बैलून फटा उस प्रोसेस को हम रिवर्स कर सकें, बाकी जो सारी चीज़ें फट के एनवायरनमेंट में फैल गई उसको दोबारा से हम बैलून में भर सकें। तो एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हमेशा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो करता है। अब ये क्यों करता है ये भी हम समझेंगे। और स्पॉन्टेनियस प्रोसेस जैसे कि टायर का लीक होना, हवा का बाहर निकलना, ये भी एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। गर्म चाय का कप में से निकल के एनवायरनमेंट में भाप फैल जाना, हीट का फैल जाना, ये भी एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। अब इसी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस से हम क्वांटिफाई करेंगे कि किस तरीके से सिस्टम की entropy इंक्रीज होने वाली है। ये मेरा पूरा सिस्टम है, आसपास की सराउंडिंग और मेरा गर्म चाय का कप। गर्म चाय का कप 67 डिग्री सेल्सियस पे है, इसके अंदर जो चाय है वो 67 डिग्री सेल्सियस पे है। मैंने 67 इसलिए लिया क्योंकि कैलकुलेशन में मुझे आसानी होती है, इसलिए। सराउंडिंग का टेम्परेचर 27 डिग्रीज है, यानी कि कुछ इस तरीके से होने वाला है। गर्म चाय इसमें से जो हीट है वो निकल कर सराउंडिंग्स में जाने वाली है। तो एक तरह से ये भी कह सकते हैं ये जो मेरी गर्म चाय है ये कुछ हीट लूज करने वाली है और जबकि जो सराउंडिंग्स हैं वो हीट गेन करने वाली है। अब ये पता लगाते हैं कि हमारी गर्म चाय कितनी हीट लूज करने वाली है, उसको हम कुछ इस तरीके से पता लगा सकते हैं। Heat loss by T is equal to M C change in the temperature, जबकि एम मास है चाय का जिसको मैंने 100 ग्राम्स ले लिया, एक कप में 100 ग्राम चाय आई तो मैंने 100 ग्राम्स ले लिया, और C is the specific heat capacity of tea. पानी से बनी है तो हमने इस पानी की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ले ली, that is 4.2 joules per gram degree Celsius. अब आप लोग मुझसे पूछेंगे स्पेसिफिक हीट क्या होती है, इसको लेके मैंने वीडियो बनाया है, आप उसमें चेकआउट कर सकते हैं। फिर भी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। Specific heat is the amount of heat required by 1 gram mass of a body और a substance to raise its temperature by 1 degree Celsius. तो अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इसका इतना समझना ही काफी है। And the change is change in the temperature is 67 minus 27 degrees. 67 degrees जो कि मेरी चाय का टेम्परेचर है और 27 डिग्रीज जहां पे हमारी हीट फ्लो करती हुई जा रही है उस सराउंडिंग का टेम्परेचर 27 डिग्रीज है। तो जब मैंने इन सब वैल्यूज को पुट किया तो loss heat by T is minus sixteen thousand eight hundred joules. Minus मतलब कि हमारी चाय ने 16,800 जूल्स एनवायरनमेंट में लूज कर दी, खो दी। इसका दूसरा मतलब ये हुआ कि सराउंडिंग्स ने उतनी ही हीट गेन कर ली, 16,800 हीट जूल्स हीट गेन कर ली। तो इस पूरे प्रोसेस में entropy में क्या चेंज आया? जो entropy में चेंज है वो कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। Change in entropy is equal to change in the heat exchange divide by change in the temperature.
तो हम देखेंगे change in the entropy of hot tea कुछ इस तरीके से उसने 16,800 जूल्स हीट लूज की एट टेम्परेचर 67 डिग्रीज, जो कि केल्विन में हो गया 340 डिग्री केल्विन, 273 प्लस 67 340 डिग्री, 3, 340 डिग्री केल्विन। और दूसरी तरफ हमारे एनवायरनमेंट में जो कि 27 डिग्रीज पे था, यानी कि 300 केल्विन में था, उसने 16,800 हीट जूल्स की हीट गेन की। अब इन दोनों जब entropy को हमने ऐड किया, पूरा जो चेंज है मुझे पॉजिटिव देखने को मिला, 6.6 का चेंज, पॉजिटिव चेंज देखने को मिला। तो इस चीज से यही साबित हुआ कि एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस में entropy हमेशा इंक्रीज होती है। entropy का मतलब कि randomness एनवायरनमेंट में, सिस्टम में बढ़ गई पहले के मुकाबले। जो energy थी, जो चाय के अंदर जो हीट थी, energy थी, पहले कंसंट्रेटेड फॉर्म में थी, कप के अंदर थी, ये energy निकल के सराउंडिंग्स में चली गई, सराउंडिंग में रैंडमली फैल गई। अब इसको मेरे लिए दोबारा से पकड़ के चाय के अंदर लेके आना, it, it is very difficult for me, even for every one of us. तो ये एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस में हमने इस तरीके से देखा कि कोई भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगा उसमें entropy हमारी बढ़ने वाली है, उस सिस्टम की entropy बढ़ने वाली है। तो क्या हम इसको रिवर्स कर सकते हैं? यस, रिवर्स हम कर सकते हैं। जैसे कि फ्रिज में अगर मैंने सिस्टम के फ्लो को रिवर्स कर दिया तो इसका मतलब मैं entropy को रिड्यूस कर सकता हूं, इसका मतलब मैं randomness को रिड्यूस कर सकता हूं, इसका मतलब कि मैं यूजफुल energy को पकड़ के रख सकता हूं, सिस्टम में यूजफुल energy मैं बढ़ा रहा हूं। चलिए देखते हैं फ्रिज के केस में क्या होता है। फ्रिज के अंदर का एनवायरनमेंट ठंडा होता है बाहर के मुकाबले। इसका मतलब ये है कि फ्रिज के अंदर जो हीट है वो निकाल के हम बाहर फेंक रहे हैं, तभी उसको ठंडा कर रहे हैं। यानी कि हीट जो है ठंडी जगह से निकलकर गर्म जगह पे फेंकी जा रही है यूजिंग हीट पंप। तो मान लेते हैं कि मैंने पानी का एक ग्लास रखा जो कि 7 डिग्रीज पे है और उसके अंदर हीट 8400 जूल्स है, जो कि जो हमने पिछली कैलकुलेशंस की उसके हिसाब से मैंने निकाल लिया। अब 1800 जूल्स हमारा फ्रिज के अंदर जो ग्लास रखा है वो लूज करेगा एट 27 डिग्रीज, जो कि 280 डिग्री केल्विन हो गया। और सिमिलरली 8400 जूल्स की हीट एनवायरनमेंट गेन करेगा जो कि हायर टेम्परेचर पे है एट 300 डिग्री केल्विन। अब मैंने चेंज इन entropy निकाला कुछ इस तरीके से, तो माइनस टू निकल के आया। तो इससे, इससे क्या साबित हुआ? इससे ये साबित हुआ कि मैंने सिस्टम की, जो मैंने सिस्टम बनाया था फ्रिज का और आसपास के एनवायरनमेंट का, उसकी entropy मैंने रिड्यूस कर दी। यानी कि मैंने इंफॉर्मेशन को, energy को कंसंट्रेट कर दिया, ज़्यादा energy यूजफुल कर दी मैंने। पर क्या असलियत में ऐसा हुआ है? लोकली तो मैंने उसको entropy को रिड्यूस कर दिया है, randomness को कम कर दिया है, अपनी यूजफुल energy को बढ़ा दिया है, लेकिन ओवरऑल randomness बढ़ी ही है। किस तरीके से बढ़ी है? इस लोकली जो मैंने entropy को कम किया, मतलब कि मैंने फ्रिज के अंदर से हीट बाहर निकाल, अंदर से बाहर निकाल के फेंका, उसको करने के लिए मेरे को हीट पंप की जरूरत पड़ी। तो हीट पंप एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस करता हुआ energy को लेगा और कुछ energy वेस्ट करेगा, एनवायरनमेंट में छोड़ देगा और वो energy एनवायरनमेंट में खो जाएगी, जिससे हीट पंप के प्रोसेस की entropy बढ़ जाएगी। तो हीट पंप जिसने लोकली तो entropy को रिड्यूस कर दिया, कम कर दिया या नेगेटिव कर दिया, लेकिन उसने खुद की वर्किंग से entropy को बढ़ा दिया। ओवरऑल इफेक्ट क्या रहा? entropy बढ़ गई हीट पंप की वर्किंग से और उसने लेकिन लोकली entropy को रिड्यूस कर दिया, लेकिन ओवरऑल अगर हमने दोनों एंट्रोपीज को जोड़ा तो वो ग्रेटर देन जीरो निकल के आई। जो कहने का मतलब ये है कि हालांकि आप लोकली entropy को नेगेटिव कर सकते हो, लेकिन ओवरऑल entropy बढ़ने ही वाली है, randomness बढ़ने ही वाली है। So it can be said that you can reverse the process but not without increasing the entropy of the system. Entropy तो बढ़ेगी बढ़ेगी। लोकली अगर आप लोकली कंसंट्रेट करोगे तो ठीक है, आपने उसको रिड्यूस कर दिया, लेकिन अगर आप बड़े एस्पेक्ट में देखोगे तो आप entropy को बढ़ा ही रहे हो, क्योंकि हीट पंप बिना entropy बढ़ाए काम नहीं कर रहा। So this is, you cannot reverse the process without increasing the randomness in the environment या in the system. Why is there preferred direction for the change? Change जो स्पॉन्टेनियस चेंज है, जैसे बैलून का फटना या बैलून में से एयर का लीक करना, टायर में से एयर का लीक करना, ग्लास का टूटना, ये सब एक ही डायरेक्शन में क्यों होते हैं? मतलब हवा जब बैलून से हवा लीक हो रही है वापस क्यों नहीं आ जाती? ऊपर से ग्लास नीचे टूट के गिर रहा है तो वो जुड़ क्यों नहीं जाता? हमने क्वांटिफाई तो कर दिया कि entropy बढ़ रही है, लेकिन ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही क्यों जाता है? Maybe probability could explain this phenomena. चलो इसको भी समझने की कोशिश करते हैं। एक थ्योरी ये है कि system always wanted to be in a lower state, lower energy state. जैसे अभी आपके सामने ये एग्जाम्पल है, ऊपर से चाय का कप नीचे गिरता है। जब ये ऊपर से नीचे गिर रहा है इसके पास पोटेंशियल energy है। जब ये नीचे आ रहा है इसकी पोटेंशियल energy रिड्यूस हो रही है, लोअर energy स्टेट में आ रहा है। पर जरा सोचिए, क्या असलियत में ये लोअर energy स्टेट में आ रहा है? हाँ, इसकी पोटेंशियल energy तो कम हो रही है, ऊपर से ये नीचे आ रहा है, पर जब ये नीचे आता है, नीचे टकराता है, तो इसकी काइनेटिक energy मैक्सिमम है, और जब ये टकराता है साउंड energy बढ़ जाती है, जब ये टकराता है हीट energy बढ़ जाती है। तो एक तरफ इसने पोटेंशियल energy को तो लोअर स्टेट में लाया, लेकिन काइनेटिक energy की स्टेट बढ़ा दी, हीट की स्टेट बढ़ा दी, साउंड energy की स्टेट बढ़ा दी। तो ये तो कहना ठीक नहीं होगा कि वो लोअर energy स्टेट में आने के लिए ही यही एक डायरेक्शन है। या तो सारी energy स्टेट्स कम हो जाती तब हम बोलते कि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस इस डायरेक्शन में इसलिए जाता है क्योंकि energy स्टेट उसकी लोअर हो जाती है। एक लोअर हो गई लेकिन दूसरी बढ़ गई, overall energy is the of the system is the same. तो ये कहना इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सही नहीं होगा कि वो लोअर energy स्टेट में जाना चाहता है इसलिए इसी डायरेक्शन में स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है। इसको समझते हैं कुछ दूसरे तरीके से। Information wants to get spread in an area to get freedom. अब आइस क्यूब है, इसके अंदर जो कोल्ड मॉलिक्यूल्स है वो कंसंट्रेटेड फॉर्म में, छोटे से क्यूब के फॉर्म में है। मतलब सारी energy एक छोटे से फॉर्म में, ये जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं आइस के एक छोटी सी वॉल्यूम में कंसंट्रेटेड हैं, इनके पास कम जगह है फैलने के लिए। लेकिन अब आप देखेंगे जैसे जैसे ये पिघलता है, इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके पास ज़्यादा जगह है, अब पहले के मुकाबले ज़्यादा फ्रीडम है उनके पास। तो एक चीज़ जो मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, energy या मॉलिक्यूल्स उस डायरेक्शन में ज़्यादा जाना चाहेगी या ज़्यादा जाना चाहेंगे जहाँ पे उन्हें फ्रीडम ज़्यादा मिले, जहाँ पे उन्हें खेलने के लिए जगह ज़्यादा मिले, अपने आप को रैंडमली अरेंज करने के लिए जगह ज़्यादा मिले। तो ये जो थ्योरी है ये काफ़ी हद तक एक्सप्लेन करती है कि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस एक डायरेक्शन में क्यों होते हैं, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में क्यों होते हैं। वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में इसलिए होते हैं, वो उस डायरेक्शन में जाना चाहते हैं जहाँ पे उन्हें ज़्यादा एरिया मिले प्ले करने के लिए, अपने आप को रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, जहाँ पे उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस हों कि मैं इस तरीके से भी अपने आप को फैला सकता हूँ, इस डायरेक्शन में भी जा सकता हूँ, गोल गोल घूम भी सकता हूँ, आपस में टकरा भी सकता हूँ, लेफ्ट राइट ऊपर नीचे ओरिएंटेशन टॉर्क सब कुछ कर सकता हूँ। तो उस डायरेक्शन में energy, उस डायरेक्शन में इंफॉर्मेशन जाना चाहती है और उसका सबसे बेस्ट ऑप्शन है इज टू इंक्रीज, जहाँ पे उसे देख, उसने देखा जहाँ पे उसको ज़्यादा एरिया मिल रहा है खेलने के लिए, वो वहाँ पे जाना चाहेगी। कुछ इस तरीके से समझते हैं। The area of arrangement of the molecules is increasing. ये एक ड्रॉप है, ग्रीन ड्रॉप हमने डाली। अब आप देखिए ग्रीन ड्रॉप जब हमने डाली वो ड्रॉप फैल गई। क्यों फैल गई? ग्रीन ड्रॉप एक तरह की energy थी या एक तरह की इंफॉर्मेशन है। जब उसको ज़्यादा एरिया मिला प्ले करने के लिए या ज़्यादा एरिया मिला तो उसने अपने आप को रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट कर लिया।
अब now green drop has more space, वो कैसे भी अपने आप को रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है, उसके मॉलिक्यूल्स कैसे भी फैल सकते हैं, लेफ्ट राइट ऊपर नीचे किसी भी ओरिएंटेशन में। ये तो एक आपको मैंने दिखाया है, एक तरीका है इसको डिस्ट्रीब्यूट होने का। ये मिलियंस ट्रिलियंस ऑफ तरीके से अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। Now it has freedom to distribute itself in number of patterns, number of permutations and combinations, जो कि हम डिटरमाइन नहीं कर सकते क्योंकि ये माइक्रो लेवल पे है। मैक्रो लेवल पे तो हम पता लगा सकते हैं कि इसकी वॉल्यूम क्या है, टेम्परेचर क्या है, प्रेशर क्या है, लेकिन माइक्रो लेवल पे जहां पे इंडिविजुअल मॉलिक्यूल्स किस पोजीशन में हैं, किस तरीके से टकरा रहे हैं, उनकी क्या वेलोसिटी है, वो कहाँ पे जाएंगे, we can not determine, but probable chances हम पता लगा सकते हैं। ये जो पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है ये ट्रिलियन पैटर्न में से कोई एक पैटर्न हो सकता है। हर बार जब आप ड्रॉप डालोगे आपको ये वाला पैटर्न नहीं मिलने वाला, लाखों बार करोड़ों बार भी डालोगे तो आपको ये सेम पैटर्न नहीं मिलने वाला। चलिए कुछ और समझते हैं। When there are more ways in which something can happen, we say that it has higher entropy. Energy के पास ज्यादा जगह है, ज्यादा तरीके हैं अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, अपने आप को स्प्रेड आउट करने के लिए, तो हम ये बोलेंगे कि सिस्टम की एनर्जी बढ़ गई है। entropy, इंफॉर्मेशन या एनर्जी हमेशा वहीं जाना चाहेगी जहां उसके पास ज़्यादा पैटर्न, जहां पे उसके पास ज़्यादा स्पेस है अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, अपने आप को प्ले करने के लिए। Let us say there are 99,999 ways the green drop can spread inside. मान लेते हैं 99,999 तरीके हैं जिससे ये ग्रीन ड्रॉप अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। एक पैटर्न आपके सामने है, दूसरा पैटर्न, तीसरा पैटर्न, इस तरीके से 99,999 पैटर्न्स में अपने आप को ये डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। मान लेते हैं, वैसे तो ट्रिलियंस ट्रिलियंस ऑफ पैटर्न हो सकते हैं, लेकिन for the sake of ease of calculation मैंने इतने ही लिए हैं। और उनमें से एक पॉसिबिलिटी ये है कि ये जो ग्रीन ड्रॉप है बिल्कुल फैले ही ना, ग्रीन मॉलिक्यूल्स आपस में बिल्कुल चिपके रहें, एक पॉसिबिलिटी ये है। तो टोटल पॉसिबिलिटीज हो गई 99,999 प्लस 1, एक लाख पॉसिबिलिटीज हो गई। और इन एक लाख के एक लाख पॉसिबिलिटीज के इक्वली लाइकलीहुड है, यानी कि किसी भी एक इवेंट के होने की possibility is 1 upon 1 lakh, and the probability of green drop remain sticking is also 1 upon 1 lakh. और कुछ इस तरीके से बोल सकता हूं, the probability of green drop spreading is 1 minus 1 upon 1 lakh, यानी कि स्प्रेड होने की प्रोबेबिलिटी 99,999 डिवाइडेड बाय 1 लाख, यानी कि 99.999% है। इसीलिए हमें इतने सारे रैंडम पैटर्न्स देखने को मिलते हैं। ग्रीन ड्रॉप की चिपके रहने की प्रोबेबिलिटी इज 1 अपॉन 1 लाख, और उसी तरह ये सारे रैंडम पैटर्न्स की प्रोबेबिलिटी इज 1 अपॉन 1 लाख। तो अगर मैं मान लेता हूं कि इस ड्रॉप के वन ट्रिलियन वेज हैं अपने आप को अरेंज करने के लिए, और that is possible, trillion और trillion of ways in which this drop can spread itself. ये तो आपको एक ओरिएंटेशन देखने को मिल रही है। अगर मैं हर सेकंड एक ड्रॉप डालूं तो मुझे तीस हजार से ज़्यादा साल लग जाएंगे सेम पैटर्न दोबारा देखने के लिए, तो वो तो किसी के लाइफ टाइम में पॉसिबल नहीं है। सो प्रोबेबिलिटी के थ्रू हम entropy, उसकी randomness को एक्सप्लेन कर सकते हैं। entropy एक तरह से एल्गोरिदम भी है जो कि बताता है कि system किस तरीके से अपने आप को डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट में, डिफरेंट डिफरेंट ओरिएंटेशन में डाल सकता है। तो probability is also associated with uncertainty. अब मैं बात करता हूँ useful energy is concentrated and we are losing it. Useful energy जैसे कि प्लांट्स, ट्रीज के अंदर यूजफुल energy है केमिकल फॉर्म में, एनिमल्स के अंदर यूजफुल energy है, हमारे अंदर यूजफुल energy है, कंसंट्रेटेड फॉर्म में यूजफुल energy है, लेकिन ये यूजफुल energy धीरे धीरे कम होती जा रही है। किस तरीके से? मान लेते हैं एक ह्यूमन बीइंग है, उसके अंदर हंड्रेड यूनिट्स की केमिकल energy है और वो कुछ काम करता है, यूजफुल काम करता है, तो उसकी हंड्रेड यूनिट्स की हंड्रेड यूनिट्स यूजफुल energy में नहीं कन्वर्ट होने वाली। मान लेते हैं सिक्सटी परसेंट हुई, सिक्सटी यूनिट्स हुई, फोर्टी यूनिट्स वो एनवायरनमेंट में लूज कर दी, उसने खो दी, और वो energy अपने आप को रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट कर देगी। उसको वापस लेके आना बड़ा मुश्किल है, रिवर्स करना बड़ा मुश्किल है। तो एक तरह से हम में से हर कोई system की entropy को बढ़ा रहा है एंड randomness बढ़ा रहा है। हम में से हर कोई energy लूज कर रहा है, यूजफुल energy हम खोते जा रहे हैं धीरे धीरे। और कंसंट्रेटेड फॉर्म में जैसे फॉसिल फ्यूल्स, कोल, पेट्रोलियम, जो कि कंसंट्रेटेड फॉर्म में है, डेड रिमेन्स जब नीचे दब जाते हैं, हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की वजह से कोयला बनता है। कंसंट्रेटेड फॉर्म में energy है, जब हम उसको जलाते हैं पूरे की पूरी हंड्रेड परसेंट कोल की energy is not converted into useful energy. कुछ energy हो जाती है एनवायरनमेंट में जिसको हम दोबारा नहीं ला सकते, रिवर्स नहीं कर सकते। तो हर पल कहीं ना कहीं जो यूजफुल energy है वो कम होती जा रही है, नॉन यूजफुल energy जो कि रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो गई एटमॉस्फेयर में, एनवायरनमेंट में खो गई, वो बढ़ती जा रही है। लेकिन इन सब का energy सोर्स कौन सा है? अगर हम अपनी धरती की बात करें, उसका energy source, the ultimate source of energy is sun. Sun से energy एब्जॉर्ब करते हैं प्लांट्स, ग्रो करते हैं, अपनी energy को कंसंट्रेट करते हैं, वही energy फिर एनिमल्स लेते हैं, हम लोग लेते हैं। तो एक तरह से sun is the ultimate source of energy जो कंसंट्रेटेड energy के लिए रिस्पॉन्सिबल है हमारी अर्थ में। पर सन की energy भी धीरे धीरे कम होती जा रही है। Universe is expanding, the entropy is increasing.
ये माना जाता है, एक थ्योरी ये भी है कि बिग बैंग थ्योरी जो बोलती है कि जो यूनिवर्स था दैट वॉज एक पॉइंट पे था, उसके बाद एक्सप्लोजन हुआ, मतलब पॉइंट था, सारी एनर्जी जो अभी हम जितनी भी एनर्जी है यूनिवर्स में इट वॉज कंसंट्रेटेड, एक सिंगल पॉइंट पे कंसंट्रेटेड थी और एक एक्सप्लोजन हुआ और उसके बाद से हमारा यूनिवर्स हर पल फैलता जा रहा है, एक्सपैंड होता जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है, एरिया इज इंक्रीजिंग, हर पल एरिया बढ़ता जा रहा है। तो जो एनर्जी है उसके पास ज़्यादा एरिया उसको मिलता जा रहा है हर पल अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, और जितना एरिया उसको मिल रहा है रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, उतनी useful energy non full useful energy में बदलती जा रही है। उसको, उस एनर्जी को वापस लाना हमारे लिए बड़ा मुश्किल है, रिवर्स करना बड़ा मुश्किल है। दैट मीन्स कि हर पल यूनिवर्स की यूजफुल एनर्जी धीरे धीरे खत्म होती जा रही है, नॉन यूजफुल में खत्म मतलब नॉन नॉन यूजफुल एनर्जी में बदलती जा रही है, वो एनवायरनमेंट में स्प्रेड होती जा रही है। इसको हीट डेथ भी बोलते हैं कि अल्टीमेटली यूनिवर्स की सारी एनर्जी यूजफुल से नॉन यूजफुल में कन्वर्ट होने वाली है। But don't worry, that is not going to happen for another trillion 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 trillion, पता नहीं कितने ट्रिलियन ईयर्स। तो ये कॉन्सेप्ट था entropy का, क्वांटिफाई भी किया और एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में समझने की हमने कोशिश भी की। आई होप स्टूडेंट्स ये आपको समझ आया होगा। अब इसको समराइज कर लेते हैं। Entropy is a measure of disorder और randomness ऑफ द system. कोई भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगा उसमें जो सिस्टम की entropy वो बढ़ेगी, जो इंफॉर्मेशन है वो स्प्रेड हो जाएगी, एनर्जी, कुछ एनर्जी स्प्रेड हो जाएगी और जिसको वापस लाना बड़ा मुश्किल है। It talks about spontaneous change that occur in our daily life. Spontaneous change जैसे कप का टूटना, ऊपर से नीचे गिरना, हमने ड्रॉप का एग्जाम्पल लिया, कैसे फैल जाती है, सिस्टम की entropy बढ़ जाती है, और किस तरीके से बैलून से हवा लीक आउट होती है वो भी सिस्टम की entropy को बढ़ाता है। Entropy एक एल्गोरिदम है in which system can be arranged in different ways. It can also, it is also associated with uncertainty. When there are more ways in which something can happen, we say that it has a larger entropy. जैसे जैसे एरिया बढ़ता है, एनर्जी के पास ज़्यादा जगह होती है अपने आप को स्प्रेड करने के लिए, रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, तो इसका मतलब उसके पास अब ज़्यादा एनर्जी, entropy बढ़ रही है। ग्लास का टूटना पीसेस में इज इक्वली लाइकली ग्लास का दोबारा से बन जाना, मतलब ग्लास टूट के नीचे गिर गया, जितनी बार आप ऊपर से नीचे फेंकोगे ग्लास को, उतनी हाइट से, उतने ही ओरिएंटेशन से हर बार आपको अलग-अलग पैटर्न देखने को मिलेंगे, मिलियंस और ट्रिलियंस ऑफ पैटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। और उनमें से एक पैटर्न क्या है कि ग्लास वापस से टूट के दोबारा वैसा बन जाए, तो वो प्रोबेबिलिटी भी इक्वली लाइकली है। When the objects are confined to smaller areas, the entropy is less. When the area increases, entropy increases. We cannot measure the individual position, velocity of the molecules, but we do can measure the volume, temperature and the pressure of the gas.
इंडिविजुअल जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं उनकी क्या पोजीशन है, क्या वेलोसिटी है, क्या ओरिएंटेशन है, वो हम नहीं मेजर कर सकते, लेकिन उनका क्यूमुलेटिव कितना प्रेशर है, वॉल्यूम है, टेम्परेचर है, उसको मेजर किया जा सकता है। Thank you very much, have a nice day.